नमस्कान पीपीजी पार्ट साला में आप सभी का स्वागत है मैं श्रमुनात तिवारी अलिगर्द मुस्लिम बिश्वुद्याले अलिगर्द के हिंदी विभाग में प्रोफसर के रूप में कारियत हो आज हम लोग आधुनिक काविभ भाग दो के अंतरगत धूमिल की कविता की भाषा और शिल्प के विशे में बातचीत करेंगे इस पाट का उद्देश से धूमिल की कविता की भाषा लग विशेस्ताओं से आपका परचे करवाना है और इस पाट के धेन के उपरांथ आप जान सकेंगे कि धूमिल जैसे मारमित जंगेकार की तिक्षडता क्या है धूमिल की शिल्प गप विशेस्ताओं को भी रिखांकित कर सकेंगे कव भाषा कवकी जीवन द्रिष्टी एवं मेथार्थ चेतना को विव्यक्त करती है समाज में घटित हर घटना रचनकार के विचारों सम्वेद्नाओं जीवन मुल्यों को प्रभावित करती है कब की यथार्थ जेतना उसके विचारों को प्रभावित करती है और विचार उसकी भाषा को गड़ते है सामारिक बदलाओं के हर मोड़ पर यथार्थ के अंदरूप भाषा का रूप बदलता रहता है सात्में दशक की युवा पिढ़ी ने जिसमों भंग की यातना सही और आजादी के बीस वर्ष पस्चाथ देस्थितियों को बदतर होते देखा उसकी भाषा स्वावाविक रूप से बदल गई समकालीन कविता के कवियों में भाषा का यह परिवर्टब सबसे अधित धूमिल में दिखाई देता है धूमिल ने माना कि कविता के लिए सही शब्दों की तलाश आवश्यक है जो कि अधार्थ को पूर्णता में अभिव्यक्त कर सके इस संदर में उनका पहला कदम कविता को भाषाहीन करना है अपने इस प्रयास में उन्होंने अनेक तरीके अपना है जिसमें गद्यात्मत भाषा, सपाट बयानी और अशलीलता को चूते हुए कविता के प्रांगण से चित शब्दों का प्रियोग शामिल है बिम्बो पृतिकों का विरोध न करते हुए भी उन्हें स्वाभावित, ठोस, सुवोध और ग्राहे बनाने का प्रयास उनके द्वरक किया गया यही बातें उनकी भाषा को मौलिक और विशिष्ट बनाती है धूमिल की कविता की भाषा की अगर बात करें तो इस संबंद में ड़कर ब्रह्मदेव मिश्र का एक कथन है कि धूमिल का हर स्थिती में आहलादित कभी मन अपनी संघर्ष साधना में भाषा की सहज उपलब्धी में सफल हुआ है अनभो ताप में जलते हुए आहलाद प्राप्ती की प्रिकरिया में जो जितना सहज हो पाता है उसकी भाषा भी उसी अनपात में सहस्ता प्राप्त करती है धूमिल ने अनुभो के ताप को जिस सहस्ता से झेला और मन के आलाद को सुरक्षित रखा साथवत्तरी कविता में वह एक अलग मिसाल है इस साधना ने ही उनकी भाषा को वह सहस्ता दी है कि वह अपने यूग का मानक बन गई उनकी कविता में आया प्रतेक शब्द जीवन्त अनुभों से जुड़ा होने के कारण अर्ध प्रिक्रिया में सहचर शब्दों का सक्री सहायक बनता जाता है और काब संबेदना अपने प्रवाह में कहीं बादित नहीं हो भी भाषा और संबेदना का यह परस्पर आलंबन कभ एवं उसकी कविता की शक्ति का दियो तक है धूमिल की भाषा एवं संबेदना की अभिन्यता समसामईक हिंदी कविता की सार्थक पहचान बन करूबरी है धूमिल की कविता आम आदमी के अनभव, चिंतन, मनन, एवं मानवी सम्वेदना और सोच को सक्री बनाने वाली कविता है जिसमें परवेशगत अधेरे पर गहराई से सोचा लेया है इसलिए उससे अहिव्यक्त के संकट का सामना नहीं करना पड़ता समकालीं कवियों के भाषा प्रियोग में जितनी सफलता धूमिल को मिली है, उतनी अन्न किसी को नहीं डक्टर कुम्चन राजपाल के अगर शब्दों में कहें, तो उन्हें शब्दों का जादुगर कभी माना जाना चाहिए डक्टर गणेज तुलसीराम असेस्टकर ने उनके शब्दों को पाठकों के कलेजे में चाकू छूरे से उतरने वाला माना है और कहा है कि कामाईनी की भाषा मीठी मीठी लोरियां सुना कर सुलाने वाली लगी थी तो धूमिल की कविताओं की भाषा उनकते हुए व्यक्त के दोनों कंदों को पकड़ कर जगजोड़ती सी लगी है शब्दों के सटीक और सार्थक प्रयोग में धूमिल की जागरुकता, सतरकता, अदुध है उनकी कविताओं में कोई शब्द फालतू नहीं आया है किसी भी एकाद शब्द को हटा कर होने वाले कविता के अर्थांतर की चर्चा होती रहती है परन्त धूमिल की कविता के संदर में अर्थांतर की बात करना इसलिए बेकार है कि उसमें एकाद शब्द हटाने पर कविता ही निर्थक हो जाती है शब्द प्रियोग के दृष्टी से देखें तो धूमिल शब्दों का सही साथ है यह हम सटीक प्रियोग करते हैं धूमिल एक शब्द को जितनी बार प्रियोग मिलाते हैं उतनी ही बार उनकी अर्थ बेंजना भिन्न भिन्न होती है और वह शब्द अपना कोशी अर्थ बनाए रखकर भी समय परिस्थिती वप्रसंग के अंदरोग अपना नया अर्थ बिक्सित कर लेता है यह धूमिल के शब्द प्रियोग की महत्पूर्ण रशेस्ता है उनके कावे में प्रियुक्त नेता, जनतंत्र, चुनाओ, जनता आधी शब्दों को ही लें तो ये शब्द अपने कोशी अर्थ की सीमा से परे वर्तमान समय की राजनीतिक ववसामाजिक व्यवस्था की सार्थक पहचान कराते नजरा जैसे जनतंत्र शब्द उनकी कई कविताओं में कहीं कोशगत तो कहीं संदर्वगत अर्थ में प्रियुक्त हुआ है कोट आज की भूख से भूख के अगले पड़ाव तक लिख दें यह रास्ता जनतंत्र हो जाता है उस वक्त जनतंत्र किधर था कि कविता में पुणराबृत या करिफ्यू में शांत ठंडी शायत पर सैनिक दस्तों में जूतों से जनतंत्र की सफेद और मार्मिक धौनी का निकलना कहीं पर धुमिल ऐसे जनतंत्र की पहचान करते नजर आते हैं जिसमें जिन्दा रहने के लिए घोड़ा और घास को एग जैसे छूट है मैं हूं कविता में प्रियुक्त कभी शब्द कभी की आंतरिक पीड़ा को व्यक्त करता तो कभूतर शब्द भारत और चीन के मद्यरायनितिक संबंधों को प्रगाण करने माले पंचशील के एतिहासिक संदर्व को प्रस्तुत करता है मोभंगव उदासेंता के स्थिती में कवि पुनह आशावाद से लह सोकर देश प्रेम मेरे लिए कभिता में अपने घायल कभूतरों को फिर से उड़ाना सिखाता है मैंने भी नक्षे के ऊपर लाल कलम से जगय घेड़ दी और उसी सीमा के भीतर अपने घायल कभूतरों को फिर से उड़ना सिखा रहा हूँ इस प्रकार भास, जंगल, अंधा, मौसम, सूरज, लोहा, बसंद, जूता, मकान, धर्मशाला आधिश शब्दों को देखें तो वे प्रतेक संदर में एक नए फक्ष को प्रस्तुत करते नजर आते हैं शब्दों को टोडने महसूसने का उनका अलग नजरिया है जो कि उन्हें समकालीन कव्दों में प्रताकस्थान प्रतिश्ठित करता है संसत्य सड़क तक काविसंग्रे की कुछ पंक्तियां देखें अध्यले शब्दों के धेर में तुम क्या तलास रहे हो यह भविस्ट है याने की शब्दों की दुनिया में आने की सहमती भाषा को हीखते हुए कविता में अब कोई शब्द छोटा नहीं पड़ रहा है शहर का व्याकरण ठीक करने के लिए एक हल्ला गाड़ी गश्ट कर रही है भाषा के चौथे पहर में जुगा तोड़कर भागते हुए शब्दों को कविता में नाद सकूं एक परचित चहरा किसी तत्सम शब्द की तरह अपरचित हो गया है क्योंकि शब्द और स्वात के बीच अपनी भूप को जिन्दा रखना शब्दों के जंगल में धूमिल का शब्द चैन ऐसा है कि पाठक स्वेम उसकी और खिंचा चला जाता है धूमिल अपनी कविता में जिस विशे का प्रितपादन करते हैं उसके समस्त परवेश को इस तरह साकार करते हैं कि उसमें उनका कथ्थिर कव्य और पाठक तीनो एकार हो जाते हैं उदारान के लिए ये दिमोची राम करता है कि हिश्वद चैन को देखें जैसे रापी, पत्याते, नाध कर, विसाती, नवैयत, चक्तियों इशे बाधो, उशे काटो, हिया ठोको, वहाँ पिटो, घिश्चा दो, अईशा चमकाओ, जुत्ते को एना बनाओ सुखतले, सीजने, मोची, चम्रे, जात, मूठ रोजी कमाते याद, शब्दों का चैन कभ ने इतनी तलीमता के साथ किया है कि मोची, कभी और पाठक, तीनों को एक साथ मोची रामते परवेश में लाकर खड़ा कर दिया है यही उनकी भाषा की खोबी है धूमिल ने शब्दों को चुन-चुन कर, फिर उन्हें अन्य शब्दों के साथ जोड़ कर जिस भाषा की स्रिष्ट की है, वह काबिले गौर और काबिले तारीफ है धूमिल ने भाषा के बधे बधाये खाके को तोड़ कर अपनी भाषा गड़ी और ठेट ग्रामिल शब्दों का और भदेज शब्दों का खुल कर प्रियोग किया है भाषा में भदेश्पन को एक तार्किक परणिती तक पहुचाने में उन्हें सफलता मिली और भाषा की सक्ति की रूप में यह माननी भी हुआ अता है धूमिल के शब्दों के काविगत प्रियोग को समूची का विसनक्षना की संगति में देखना ही समिचीन होगा धूमिल ने पहल मुक्ती वारत औरत का धर्मशाला होना गाविन अवरत बच्चे की जूजी आद अशलील से लगने वाले प्रियोगों को जिस संदर्व से जोड़कर काविग का अंग बनाया है उसमें ये प्रियोग अनावश्यक ध्यान नहीं खींचते बलकि संपूर्ण कविता की गुनावट में खपकर ये अर्थ प्रिया में अपना गहरा योगदान देते हैं देखें लगातार बारिश में भींगते हुए उसने जाना कि हर लड़की तीसरे गरफात के बाद धर्मशाला हो जाती है और कविता हर तीसरे पाट के बाद लगातार बारिश में भींगते हुए अर्थात अनुवाओं का नवन साक्षात कार करते हुए कविता और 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 औरत की यह समानता एक ऐसी उपलब भी बन गई है जिसके माद्यम से सचाई को तीबृता और गहराई से अविएक्ष्ट करने में मदद मिली है औरत के इर्ध गेर्ध बनी धारड़ा की वह देवी है के खोकले पनको दिखाना भी इसके पीछे नहित है दरसल काब्य और आउरत को लेकर बनी रोमानिय तथा जीवन की ठोस सचाई के धरातल पर उसकी धूमिल के विरोधा भास को सही दृष्टी से देखे बिना आउरत को लेकर धूमिल पर सीमित नजरिये का आरोप लगाना तर्क संगत नहीं होगा धूमिल ने राजकमल चौधरी की तरह यौन क्रियाओं से संबंदित शब्दावली का प्रयोग पूरी नगनता के साथ किया है जैसे अवरत एक देह है नेकर का नाड़ा, गाभिन, योन, स्तन, विर्यवाहिनी नालिया, नितंब, भूखे गर भाषे जैसे असंक शब्दों क प्रयोग उनों ने किया है, उनकी कविता राजकमल चौधरी के लिए का एकुदारण अप्रासंगित नहीं होगा, मासिक धर्म रुकते ही सोहागे नवड़ते हैं, सोहर की पंग्तियों का रस, चमड़े की निरिजनता को गीला करने के लिए नए सिरे से सोखने लगती हैं, जांगों में बढ़ती हुई लालच से नविश्य के रंगी सपनों को जोखने लगती हैं, नकर गड़ेस तुलसिराम अस्टेकर धूमिल द्वारा नारी और योन समस्याओं की इस तरह की अव्यक्ति को आवास्तविक और अधूरा मानते हुए भी कहते हैं, जो भी हो, स्व काना चाहूंगा किया उसकी समझ में खोट होने या समझ की अपरिपक्वता का प्रमाण या लक्षन नहीं है, समकालीन जीवन की अव्यवस्था की प्वास्तविक्ता को पाठकों के गले उताहने के लिए, जहां उसने राजनितिक और सामाजिक जीवन के बिद्रूप पक् प्रमाण के उचित या अनुचित के सवार पर कहा, शायद धोमिल के गाउंवाले मन की बात सीधी तवर पर कहने के लिए लाचारी से इतना अक्रामक होना पड़ा है, मैं उनकी भाशा का न पक्षधर हूं, न इस्त्री के शरीर का इस तरह भाशिक उप्योग करने को का वि देता है, शायद उसका उत्साह बिस्थापित है, पर उसका इमान अपनी जगह पर है, और यही बाग हमारे लिए अधिक महत्पून होनी चाहिए, धूमिल के काप में काम नहीं है, कामुकता के प्रत गहरी बित्रशना है, वे अवरत को माक्र शरीर के रूप में नहीं चित हो गई है, काम कुन्ठागरस्त इस्त्री और पुरुष दोनों ही धूमिल के लिए समान रूप से व्यंग के पात्र रहे हैं, डाक्टर गुल्चरर सिंग भी धूमिल की इसपस्ट बादिता को महत्त देते हैं, और अपनी पुस्तक कविता का समकालीन के हवाले से कहते हैं, लोक लच्चा और परंपरागत मर्यादा और नैतिक शब्दावली के बंधनों को तोड़कर धूमिल ने जो जिस रूप में देखा उसे अव्यक्ति दी हैं, अश्लीलता और अश्श्टता समाज में व्याप्त हैं, परंतु संसकार के अनुशासन के कारण उसे व्यक्त करन ऐसे हम तरते हैं, धूमिल में या भै नहीं है, धूमिल की कविताओं में व्यक्त नगनता हमें चौकाती है, क्योंकि हमने आवरणों में रहना सीखा है, हम धूमिल की तरह दुसासी नहीं है, धूमिल की यही स्पष्टबादिता हमें अकर्षित भी करती हैं और परेशान भी, शब्दों का प्रयोग कहीं हमें उधेर कर रख देता है, तो कहीं कष्ट भी देता है, और सोचनी की द्रश्टे भी, धूमिल ने अपनी कविता में उन सभी शब्दों का प्रयोग किया है, जिने पहले कविता के योग के नहीं समझा गया, उन्होंने देशी, प्रियोग किया है वे इस सत्य को स्विकारते हैं कि ग्रामीर शब्दों में संप्रेशन की अद्वत्षमता होती है डप्र सुदेव सिंग ने धूमिल की कविताएं उस तक के प्रचारार वक्तब में धूमिल की ग्रामीर भाषा संपता को एक किसानी संसकार के कब की नजर से देखा है वे कहते हैं वे सही अर्थों में एक अन्य शुक्षित गाउं में पूरी तरह धसे हुए किसान जीवन की कठोड़ताओं व्यंग्यों और मुहावरों को अपनी ग्रामीर भाषा संपता में जीने वाले सशक्त किसान कर थे किसान अर्था जिसके आस पास पडोसी दोस्त, संबंधी और आत्मी काका, भाईया, चाचा, दादा, बुड़हू, भाउजी और बुआ बनकर रहते हैं चाहे वे बनिहार, कुमार, तेली, लुहार, हलवाई हों यहां मेहनत से टकरा कर शब्द बचते हैं और पसीनी से नहा कर मुहावरे कविता की तरह तीखे औ धूमिल शायद दूसरे आदमी थे, जिरोंने अपने आसपास की श्रमक सब्दावली को कविता की और बढ़ा कर कविता तक पहुचा दिया था। भगवान हम इन गरीबन पर गजब गिरा देहलन। अब हम गरीबन का खेवन हार कि हमा कोई नाही रह गई। गरीबन का देवता मर गईल भईया, अब गाउं में हमहन की खातिर लड़ने वाला कोई नाही होगा है। उस गाउं के लिए सीज़ता रहा, भुनता रहा। अग को अलग कर दिया जाएं, तो आत्मा ही शरीर मात रह जाएगी। विद्यानिवास मिश्र धूमिल के काल संग्रह कल सुनना मुझे की भूनका में लिखते हैं, कि धूमिल भी जिन्दगी की गहरी ममता के लिए ही इतने निर्मम है, कि कभी-कभी लोग उन्हें गलत समझते है उन्हें नारे बाज समझते हैं, जपताल बजाने वाले नक्षे बाज कभी मानते हैं, पर जो भी उनकी दिर्ममता, उनकी भाशा के तीखे पन, उनके आवेश के अभिप्राय तक जाने की कोशिश करेगा, उसे दिखेगा कि धूमिल की कविता में बिलकुल अबोध, देहा बाती मा का छलगता हुआ बातसल्य हैं, और सारी चीजें उस बातसल्य के लिए कवच मात्र हैं, वास्तों में धूमिल की कलकी शक्ति का मूल उत्स गमई अनभव और किसानी संसकार हैं, वे दुनिया को किसान की नजर से देखते हैं, इसलिए उनकी कविता के शब्द, भिम महावरे तथा परिभाशाएं ग्रामीर जीवन से उपजे हैं, अपनी जमीन से जड़ना, अपनी जड़े पहचानना, धूमिल के का ब्यानभव की वास्तों में पहली शर्त नजर आती हैं, मूत और गोबर की सारी गंध उठाए, हवा बैल के सूजे कंधे से टकराए, खाल उतारती भी भेंड सी, पसरी छाया नीम की पेंड की डाए डाए करते डागर की सीगों में आकाश फसा है, ड़्यानिवास मिश्र का कहना है कि गरीबी के चित्र गैर गरीब लोगों ने खीचे हैं, गरीबी में जिलने वाले लोगों ने खीचे हैं, पर गरीब की भासिक सं पनता में जीने वाले शायद अकेले धोमिल है, जिनकी कर्छुल बटलोई से बतियाती है, क्योंकि बात बात है, वहां और कुछ नहीं, चिम्टा तवे से मचलता है, जिसके घर चूला मन का ताम, कुछ नहीं बोलता, चुपचाप जलता रहता है, वहां पहले थाली खाती है, तब आत्मी रोटी खाता है, इस पकार धोमिल ने ग्रामीन जीवन के अभावपूर्ण विपन्यता से ग्रस्त जीवन का सशक्त बड़न किया है, चूले का कोईला, पतीली की दाल, बाल्टी, चौका, पाला लगी मटर, सोहर, मूद गूबर, डाय डाय करते डागर, चकत्त की टांकना, नाधना, पोंकना, हुचुर-हुचुर, लिट्टी, आद ग्रामीन शब्दावलिया और दिहाती जिन्दगी के ठेट चित्रों के लिए उनकी गां, मोची राम, प्रहन शिक्षा, नकसल बाडी, किस्सा जनतंत्र, कभी 1970 आदि कविताओं को देखा जा सकता है, एक उदारण देखें, कविता में जाने से पहले मैं आप से ही पूछता हूँ, जब इससे नचोली बन सकती है नचोगा, तब आपे कहो, इस ससुरी कविता को जंगल से जनता तक ढोने से क्या होगा? धूमिल ने गाओं की जनता के चित्र को बड़ी गहराई से पहचागा है, वे जानते हैं कि जो अपनी जरूरतों के आगे जनता सहा है, भूख ने उन्हें जानवर बना दिया है, संशय ने उन्हें आग्रहों से भर दिया है, वह एक भेड है, जो दूसरों की ठंड के हैं, उसमें बेच वकानी है, गुस्सा है, लगर वे सामने नहीं आती, जानते हुए भी असली हत्यारे का पता नहीं बताती, उसे जाम कर देने का पूरा इंतजाम किया जा चुका है, भाषा ही इनको छला जाता रहा है, और उसके विरुद्ध भाषा के जानकारों ने अंगे हो रहे थे, उसी दिन उधर गई थी, जिस दिन हर भाषा तुमारी अंगूठा निशान की स्याही में डूब कर मर गई थी, तुम अपड थे, गवार थे, सीथे इतने ही बस दो और दो चार थे, धूमिल अपनी कविता में इसी ठंडी, निर्जीर भाषा हीन जनता क अपनी हिंता-दीनता की भावना को तिल अंजली देकर स्वाहिवान के साथ जीने का संदेश देते हैं, अपनी आदतों में फूल की जगह पधर भरो, मासूमियत के हर तकाजे को ठोकर मार दो, अब वक्त आ गया है कि तुम उठो और अपनी उप को आकार दो, धूमिल की भ लाने में मश्गूल हैं, देश को गलत रास्ते पर डालने में इनका हाथ हैं, धूमिल की यह आत्मस्कृति इसे भली भात कह देती है, कभी यानि भाशा में भदेश हों, इस गदर कायर हों कि उत्तर प्रदेश हों, जीवन संस्कृति की रचनाकार की यह असहाय अवस्था धूमिल को निरंतर कचोड़ती रहती है, इस असहाय यातना जन्य कायरता को तोड़ने में उसकी भाशा निरंतर प्रेतनशील है, धूमिले भाशा वर शिल्प के सभी पूर प्रिछलित स्वरुपों, संकेतों को अस्विकार कर नई भाशा गड़ी है, कावे भाशा और प्रतीक के अंक सवठक्त के एक निमंद कविता पर एक वक्तव में देखने को मिलती है, उनका मानना है कि सही बात कहने में बड़ी कर्षनाई है भाशा की, कम से कम सही शब्दों की तलाश, जिससे चीज को उसके पूरे आकार और व्यक्ति संबंधों के साथ फ्रेम किया ज अर्था भाशा और काविका अंतर सपस्ट किये वगएर सचाई तक जहना कडाब संभो नहीं, इस संदर्व में पहला काम कविता को भाशा हीन करना है, साथ ही अनावश्यक बिम्बों और प्रतीकों से भी उसे मुक्त करना है, कभी-कभी या अधिकानिश्ता प्रतीकों और बिम्बों के कारण कविता की स्थिती उस औरत जैसी हस्यास्पद हो जाती है, जिसके आगे एक बच्चा हो, गोद में एक बच्चा हो और एक बच्चा पेट में हो, प्रतीक बिम्ब जहां सुक्ष्म सांकेतिकता और सहच संप्रेश्णियता से सहायक होते हैं, वहीं अपन अधिक्ता से कविता को ग्राफिक बना देते हैं, आज महत्व शिल्प कर नहीं कर ठेका है, सवाल यह नहीं कि आपने किस तरह कहा है, सवाल यह है कि आपने क्या कहा है, इसके लिए आदमी की जरूरतों के बीच ही भाशा का चुनाव करना और राजनीतिक हल्क चलों के प्र संगिक संदर्भों के बिद्रूप एवं विसंगती के परिप्रेक्ष से हुआ है, इसलिए उनकी भाशा वो शिल्प एक नए संदर बोद की रचना में तरलीन दिखाई पड़ती है, वे जीवन की विसंगतियों से उत्पन्न और आंचित इस्थितियों का बोद कराने के ल बारत कर भाशा के हलके में गुल खिलाने से इंकार करने वाला कविधूमिल कविता के द्वारा जन जीवन में सीधे हस्तक शेप करने की बात करता है, इसलिए वह बार बार कविता की सार्थकता और उप्योगता के विशय में अपने आप को आश्वस्त कर लेना चाहता है, और कहता है कि कविता भाशा में आद्मी होने की तमीज है। इसके साथ ही कविता शब्दों की अदालत में मुजरिम के कटगरे में खड़े बेपसूर आद्मी का हलफ नामा है। सपस्ट है कि धूमिल शब्द शमदकार अथवा कलात्मक संदरी के नाम पर कठ्धी की χ़त्या नहीं करते। नहीं उनके व्यढ्य से मिलने वाला संतोश मात्र कलात्मक संदरी जनित संतोश या आनंद कहा जा सकता है। धूमिल के उक्तियां मुहावरे बिम्ब प्रतीक वेंग्यात्मक हैं और उनकी गहन संप्रक्तिके सूचत है निर्धनता किस प्रकार मनुस्य को गिरा देती है इसका वेंग्यात्मक चित्रन मकान कविता में देखा जा सकता है जहां बुढ़े खाना खा चुकने के बाद अंधे हो जाते हैं जवान लड़कियां अधेरा पकड़ लेती है जवान लड़कियों को गलत रास्ते पर जाते देखकर वीचुप रहना पेट की मजबूरी बन जाता है यहां वक्रुक्त से व्यंग उघरता है आर्थिक विशंता एवं सोशन पराधालित उनकी कविता रोटी और संसद अत्यंत मारमिक है एक आदमी रोटी बेलता है दूसरा आदमी रोटी खाता है तथा एक तीसरा आदमी भी है जो न रोटी बेलता है और न खाता है वह और यह व्यंग ही उनकी कविता का प्राड़त्त्व हैं व्यंग शिल्प की द्रश्टी से धोमिल अधिकतर एक अलाब तथा आख्यान का साहरा लेते हैं वे अपनी कविताओं में सीधे पाठक से मखातिव होते हैं उनकी भाषा व्यंग के सर्वता अनकूल है आक्रामक मुद कुद्रा लिये सरल स्पष्ट तथा सपाट भाषा विचार के अनुरूप वक्र भी हो जाती है परन्तु यह वक्रता अस्पष्टता को जन्म नहीं देती बलकि व्यंग की संघारक सक्ति को बढ़ाती है धूमिल की कुछ कविताओं में जो अस्पष्टता है वह भाषा की पिक्षा संबेदना की जटिलता का परणाम है धूमिल पेशेवर भाषा को अपनी कविता के लिए अनुप्यूक्त मानते हैं नहीं अब वहां कोई अर्थ खोजना व्यर्थ है पेशेवर भाषा के तसकर संकेतों और बैलमुत्ती इवारतों में अर्थ खोजना व्यर्थ ह इस कविता में बैलमुत्ती इवारतों जैसे व्यंग्यात्मक कथा से धूमिल ने स्पष्ट किया है कि उस तथा कतित, कलात्मक, सांकेतिक एवं अस्पष्ट भाषा के प्रति उनके मन में भारी विद्ष्णा थी बसंत कविता धुमिल सवंदर्य में स्वाद तलासने वाली स्वान व्यर्थ पर टिपणी करते हुए कहते हैं सवंदर्य में स्वाद का मेल जब नहीं मिलता कुट्ते महुए के फूल पर मूतते हैं यहां मोतने की क्रिया अपना इस्ट स्वाद ना पाने पर सुन्दर वहुए के फूल को तिरस्टित करने की श्वान बृत्ति की घ्रनासपद अव्यक्ति है। एक और संदरे का स्वाद रखने वाले श्वान बृत्ति के तथा कथित सुविधा वोगी हैं और दूसरी और जरूरत से बिलबिलाते असंखिजन हैं जिने स्वाद और संदरे के रिष्टों की कताई पहचान नहीं। दूमिल के पंक्तियों का व्यंग इसी दूसरे बारे के लोगों की जरूरत की पक्ष में हैं। वे चाहते हैं कि संदरे बोध जरूरत के अनुसार बने, सुवाद के अनुसार नहीं। दूमिल का व्यंग ऊपर से देखने में भले ही सहज लगे, परत प्रभाव में अत्यदिक तिक्षन होता है, किन्तु पैना और तिक्षन है। व्यंग बोध की द्रश्टी से मोचिराम कवता विशेश रूप से उलखनी है, जहां कर कहता है, न कोई छोटा है, न कोई बड़ा है, मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है, जो मेरे सामने मरमत के लिए खड़ा है। पूरी कवता व्यंग बेंग्या विव्यक्त की द्रश्टी से एक महत्त प्रून करता है, जिसे साठोतरी हिंदी कवता की उपलवद की रूप में स्विकार किया जा सकता है। धूमिल के व्यंगे की सबसे वड़ी विशेष्टा यह कही जा सकती है, कि उसमें तीखी पन के साथ साथ बाखलाहट जरा भी नहीं है। पटकथा जैसी लंबी करता में से इस संदर्ज में कई उदरहन दिये जा सकते हैं। एक उदरहन देखें। अपराधियों का एक संजुक्त परिवार है। धूमिल ने इस देश की संसत, समाजबाद, आजादी, चुनाव, नेता और राजनीत सभी पर पहना बेंग किया है। जो कि पाठख को अपनी उपस्थेती से आमंत्रित करता है, उद्वेलित करता है और हमारे सामने कुछ महत्रण प्रश्ण रखता है। इस देश के बारे में धूमिल का कहना है, हिमाले से लेकर हिंद महासागर तक फैला हुआ जली हुई मिट्टी का धेर है, जहां हर तीसरे जुबान का मतलब नफ्रत है, साजिश है, अधेरा है, यह हमेरा देश है। एक कविता कुछ सूचनाएं, कविता में कविने समन्वे वादियों को हत्यारा दार्शनिक को जिव, जेवर खरिदने में विस्त बतला कर, हीरों से लिंगबोत पर भाशन करा कर, बेश्याम दोरा आत्मबोत पर कविताएं पढ़वा कर, तथा प्रेम में अस्फल चात्रा की अध्याबकाएं, बनने सरीखी इस्थितियों पर व्यंग प्रहार किया है, इसके अलावा उन्होंने देहाती समाच, कस्बा, शहरी समाच, सभी पर तीखा बन किया है, 67 कविता में अभियक्तियों के इस्तर पर सपाट बयानी को महतो दिया गया है, नई कविता में जहां बिंबो और प्रतीकों पर जोड़ था, वहां 67 कविता में अधारनात्मक कत्रों पर बल है, धूमिल से लेकर कुमार बिकल तक इस प्रविर्टी को सरवत्र देखा जा सकत सपाट बयानी के समन्द में अपनी विचार प्रकट करते हुए कहते हैं, सपाट बयानी अत्वा साथोत्तरी कविता में शब्दों को खोल कर रखने से प्रतीकों और बिंबों के प्रियोग को लेकर किसी प्रकार की भ्रांती नहीं होनी चाहिए, प्राया धूमिल को सपाट बयानी कहा है, तो इसका अर्थ संदर्व अत्वा प्रसंग जानने पर उसके विस्तार वं व्यापक होने का बोध सहजी हो जाता है। उनकी तकरीबन हर कविता में ऐसी पंक्तियां मिल जाएंगी जो सपाट वयानी के सरणी करण से दूर गहरे अर्थबोत का संकेत देती है जैसे मुझे लगा है कि हाफते हुए दर्दल की बलल में जंगल होना आदमी की आदत नहीं अधना लाचारी है और मेरे भीतर एक कायर दिमाग है जो मेरी रक्षा करता है और वही मेरी बटनों का उत्रा दिखा रही है समसावई एक आदमी की अधना लाचारी और कायरता के बयान को गहरे अर्थ से मंडित करने वाली इन पंक्तियों की सारी शक्ती उसके परस पर संगठन में छेपी हुई है धूमिल के काप में बिम्बो और प्रतीकों की सहस्ता वसुबोधता उनके काप की सरजनात्मक शमता को बढ़ाती है धूमिल ने स्वयम अपने भाशा विस्यक वक्तब्य में अत्यधिक बिम्बात्मक भाशा का मजाग पुराया है फिर भी उनकी कावे भाषा बिम्बा अत्मक है डप्र गणेश तुलसी राम अस्टेकर ने धूमिल की कावे भाषा में बिम्बों की उपस्थिती ही स्विकार नहीं की है तो स्री बांदिव डेकर को उनकी कविताओं में बिम्बों की सम्रित्थी दिखाई देती है धूमरी के कावे में एंद्रिक बिंबो की प्रिचुरता और इससे इनकार नहीं किया जा सकता है इनकी कविता में दृष्ट्रिया रूप बिंबो का विशाल भंडार दिखाने पड़ता है कभी उन्हें अपनी मा का चेहरा जूर्यों की जोली बन गया है प्रतीत होता है तो कभी उसे काम कुंठागरस्त युवक की आँखों में कुत्ते भंपते वे दिखाई देते हैं कहीं पर चंद खेत हतकरी पहने खड़े दिखते हैं तो कहीं पर पत्नी सुर्य नमसकार की मुद्रा में खड़ी है कहीं पर बनिये की आंख बनेले जानवर सी जलती दिखती है तो कहीं पर भाषा तांग की नीचे पड़ी वी रूई की तरह तूटती दिखाए देती है कहीं पर हवा में फड़ाते हुए हिंदुस्तान के नक्षे पर गाए ने गोबर कर दिया है तो कहीं पर कभी को अपना गुस्सा जन्मत की चड़ीवी नदी में एक सड़ा हुआ काश रजा राता है धुमिल की कविता में शपर्ष बिम्मों का भी प्रयोग देखा जा सकता है एक अभावगरस्त किसान के चेहरे का बिम्म बड़ी सहस्ता से इन पंक्तियों में उबर कराया है एक ठंडी और गाठदार अंगुली माथा टटोलती है सोच में डूबे हुए चेहरों और वहां दर्की भी जमीन में कोई फर्क नहीं है यहां किसान के कर्मठ हाथ की काठदार अंगुली उसके चिंता अग्रस्त माथे पर घूमती भी दिखाई देती है किसान का माथा चिंता की रेखाओं से भरा हुआ वैसा ही दिखता है जैसा कि सूखे में फटे भी जमीन इसी प्रकार कवे ने डर्को सबसे बारीक, सबसे मुलायम कहा है ऐसे असंख भिम्ब धुमिल की कावे भासा में सहज ही आ गए है उनकी कविता में आस्वाद भिम्ब भी परयाब्त है उनके कावे में नमकीन धुने हैं तथा लोहे का स्वाद है श्रब बिम्बो में जन्जनाता चाकू है तो खड़़़ाता दिन है कहीं लोहे की आवाज तो कहीं एक अजीब सी प्यार भरी गुरहाट है घ्राने बिम्बो का प्रयोग भी देखा जा सकता है कभी को अपने आप जूते से निकाले गए पाउं सा महकता हुआ लगता है तथा अपना क्रोध सड़े हुए काट सा निरड़ ठक लगता है धुमिल की कावे में बिम्बो की उपस्थती के प्रति किसी भाशिक शमतकार का मुँँ नहीं है बलकि कभी स्वाभाविक रूप से ही अपनी संवेदनाओं को जाने पहचाने बिम्बो के सहारे मूर्द रूप देकर हमारे सामने प्रस्तुत करता है धुमिल ने एंद्री ये बिम्बो का अधिक सहारा लिया है नर्भक्षी जीव, बनेले जानवर की आँख, तथा स्वस्तिक का चिन्न जैसे मित्की ये बिम्ब अपवाद कहे जा सकते है अनेक स्थानों पर धुमिल की बिम्ब स्विश्टी जटिल भी हो गई है जिसे अकविता अंदूरन का प्रभाव कहा जा सकता है एक विशाल दलदल के किनारे बहुत बड़ा अदमरा बश्च पड़ा हुआ है उसकी नाभी में एक सरा हुआ घाव है जिससे लगातार भयानक बदभूदा मवाद भह रहा है उसमें जातियों धर्मों संप्रदायों और पेशा और पूजी के असंक कीड़े किलविला रहे है और अंदकार में डूबी वी पृतवी इस भीशन सरांध को चुपचाप सह रही है इन पंक्तियों में धूमिल ने एक विराट सगनवा संशलिस्ट बिम्ब प्रस्तु किया है जो बीभतसता को मूर्थ करता है डप्र बली सिंग का मानना है धूमिल के युक्त बिम्ब में असंगती चित्रे असंकेत की नहीं बटकी विचारों की है क्योंकि राजनीत में लगे सभी लोग दलदल के किनारे नहीं होते सभी पार्टियां मावाद नहीं छोड़ती पर धूमिल ऐसा ही मानते है अपने बिम्बों के दिर्मार में ग्रामीड अनभों का प्रियोग भी धूमिल ने परयापत रूप से किया है अमूर्त भावों की बिम्बात्मक और व्यक्त के लिए बिम्बों का सहथ चयन धूमिल की विशेष्ता है दूसरों के लाग के लिए अपनी पीट पर उनकी फसल धोदे माली भेड के रूप में जनता का जो बिम्बों भरता है वह द्रिश्य भी है और प्रतीक आत्मक भी धूमिल की भाषा सहरी रूप से प्रतीक आत्मक हो गई है और इसलिए ये प्रतीक जीवन से जुड़े होने के कारण सुबोध है उनकी कविता में धर्मशाला, जंगल, घास, भेडिया, रोश्नी, जूता, पतजर, दात, शांतियात्री, कटघरा, मदारी की भाषा, जलता जंतंत्र दलदल आजशब्दों के साथ प्रतीकार्थ जुड़े होने हैं जंगल शब्द कहीं अव्यवस्था का प्रतीक है, तो कहीं साहस का, कहीं स्वतंत्ता का, यथा अवदारन के तौर पर जंगल शब्द को लिया जा सकता है धुमिल ने जंगल शब्द का प्रयोग अव्यवस्था के प्रतीरूपों में किया है, कई बात लिया है छापा मार दस्ते के अगुवा की तरह देह के जंगल में गार रखा था कभी-कभी धुमिल ने जंगल शब्द का प्रयोग सहस्क रूप में थिया है इसलिए उठो और अपने भीतर सोई हुए जंगल को आवाज दो कभी-कभी इसी जंगल का प्रयोग स्वतंतरता के अर्थ में भी किया गया है बस जरासी गफलत होती है और जंगल आदमी की गिरफ्त से छोटकर दीवारों की कवायद में शरीख हो जाता है इसे प्रकार मोची राम कर्वता में जूता शब्द भी प्रतिकात्मक है या कहें कि समोची कर्वता ही प्रतिकात्मक है पूरे समाज पर टक-टकी लगाकर मोची राम जिस लखे में समाज पर टिकपणी करता है वह एक चिंतक के बिशलेशन से कम नहीं लग दी जहां प्रतेग की पहचान ब्रती की पहचान एक जोड़ी जूदे से अधिक नहीं है चुप और चीख के मुहावरे को तलाश करती है कविता सामाजी विशंताओं और विसंगतियों के भीतर रहस्यों का सीधे बंडा फोड करती नजाराती है धोमिल की पटकथा का सुपन प्रसंग भी प्रतीकात्मक है जो के आजादी के बाद मोभंग की द्रास्दी को सशक्त रूप में प्रस्तुत करता है उनकी कम रानामक कविता भी पूरे परिवार की कमर तोड महनत परिशानियों और प्रचलित जनतंत्र की बिसंगतियों का प्रतीक बन गई है जिसमें पिता एक्काहकता है, मा कोठी में बरतन मास्ती है, बेटी जवान है, उसके जिम में संतरों की विक्री का काम है पूरा परिवार फिर भी अपनी दुनियादी जरूरतों को नहीं चुटा पाता धूमिल ने काबिरोडियों को बदला है क्योंकि हरे रंग का प्रयोग हिंदी कविता में सामाने तयाब प्रसंदता और सम्रिद्ध के प्रतीक के रूप में प्रयोगत होता है लेकिन धूमिल ने हरे रंग का प्रयोग डर और भय के अर्थ में भी किया है संसा से सड़क तक कविता में ऐसे कई उदान है पक्तों का हरापन डर की वज़ा है जहां भुखमरी बड़े पैमाने पर फैली हो वहां कुछ लोगों का खुशाल होना सचमच भयानक है दूमिल ने देखा और महसूस किया कहीं कहीं घास का हरा होना कितना डराउना है अधिकांस उजाड और गरीबी में कुछ लोगों की खुशाली मानवता के लिए खतरनाख होती है इसलिए वह भयानक है, भैप्रद है, डराउनी है दूमिल का यह थार्द बोधी प्रशलित का विरून को तोड़ता है पटकथा में भी हरे रंग का प्रयोग मूरता या अज्ञान के अर्थ में प्रयोगत हुआ है मूरता की हरी हरी घास लहरा रही है जिसे कुछ जंगली पर खूद रहे है, लीद रहे है, चर रहे है समग्रता कहा जा सकता है कि धूमिल की का विभाषा उनके शिर्प का उलेखनी ये पक्षे बैचारे कंतर विरोधों और शिर्पगत सीमाओं के बावजूद धूमिल की भाषा में अपनी एक खास ताकत मौजूद है